नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं फाइव मोस्ट कॉमन injection के बारे में, जो चाहे प्रैक्टिशनर हो या डॉक्टर इनको यूज करता ही है। तो अब हम जान लेते हैं एक एक करके कि वो कौन से injection है। तो इसमें फर्स्ट है Deriphyllin injection, जिसका कि कंपोजिशन होता है ईटोफाइलिन और थियोफाइलिन। ये आपको सेवन रुपीज में मिल जाता है। इसका यूज अस्थमा और सीओपीडी की कंडीशन में किया जाता है। यदि किसी को सांस लेने में तकलीफ हो रही है, सीने में जकड़न है या कई बार कफ प्रॉपर नहीं निकल पाता और विजिंग साउंड आता है, तो उस जगह इस injection का यूज किया जाता है। सेकंड है इसमें एमसेट। इसमें कंपोजिशन होता है ओंडासेट्रोन और इसका जो प्राइस रहता है वो रहता है ट्वेल्व रुपीज। इस injection का यूज उल्टी को रोकने के लिए किया जाता है या फिर केवल उल्टी का मन कर रहा हो, उल्टी ना आ रही हो, तो उस कंडीशन में इसका यूज किया जाता है। थर्ड है ड्रोटिन injection. इसका कंपोजिशन होता है ड्रोटावेरिन और ये आपको मार्केट में ट्वेंटी फाइव रुपीज तक मिल जाता है। इसका यूज ये एक एंटी स्पास्मोडिक होता है। इसका यूज पेट दर्द में किया जाता है। पेट दर्द कैसा भी हो सकता है, चाहे वो पीरियड्स का पेन हो या पथरी की वजह से दर्द हो रहा हो या फिर नॉर्मल एब्डोमिनल पेन हो, तो सभी जगह इसका यूज किया जाता है पेट दर्द में। फोर्थ है एविल injection. इसका जो कंपोजिशन होता है वो होता है फिनेरामाइन। इसकी प्राइस आपको फाइव रुपीज मिल जाती है और इसका यूज ये एक एंटी एलर्जिक injection होता है। इसका यूज शरीर पर चकत्ते बनना, खुजली चलना, कोई इंसेक्ट बाइट कर ले तो उस वक्त इस injection को दिया जाता है। और सबसे लास्ट है Dexona injection. इस injection को कौन नहीं जानता, जितने भी प्रैक्टिशनर्स हैं ऑलमोस्ट सब इस injection का यूज करते हैं। ये एक स्टीरॉयड injection होता है जो कि आप कह सकते हो कि लगभग सभी बीमारियों में काम करता है, जैसे कोई भी इन्फ्लामेशन हो, सूजन हो, एलर्जी हो, ऑटो इम्यून डिजीज हो या और भी कोई बीमारी हो, सब में यूज होता है। Thank you दोस्तों, वीडियो में समझ में आया होगा कौन सा injection किस काम में आता है। तो अगर आपको इसी तरह के और भी वीडियोस चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताइएगा।